Hello everyone, welcome to our YouTube channel. मैं PoojaDhillon. आज बीएड का फर्स्ट पेपर हुआ था रीअपेयर का, knowledge and curriculum CRSU university का। इसके अंदर जो आज पेपर आया था काफ़ी अच्छा था, जिस हिसाब से देखा जाए तो, अ, बाकी पेपर भी काफ़ी अच्छे आएंगे। Difference between information and knowledge ये सभी को पता होगा और सबने कर भी दिया होगा। उसके बाद how does culture influence knowledge, ये भी मैंने आप लोगों को बताया था कि पढ़ना इम्पोर्टेंट है और बहुत ही आसान होता है। Meaning and different of curriculum, need of curriculum change, तो ये ऑलमोस्ट चारों ही आप लोगों ने कर दिए होंगे। उसके बाद जो मैंने क्वेश्चन बताया था आप लोगों को वही आया है कि आपका जो नॉलेज है उसकी मीनिंग, उसके काइंड और उसको कैसे एक्वायर किया जाता है, इसका मेथड आपसे पूछा जाएगा। दूसरा क्वेश्चन हाँ थोड़ा घुमा दिया गया था कि नो नोअर एंड द नॉन क्या होते हैं, ठीक है, इसका ट्रांसमिशन एंड कंस्ट्रक्शन आपको बताना था। हाँ ये थोड़ा घुमा दिया गया था, बाकी इजी ये भी था। नेक्स्ट जो सेकंड यूनिट है, सेकंड यूनिट के अंदर आपका जो क्वेश्चन था, क्वेश्चन दिया गया था meaning and main factors, aim बताने थे आपको करिकुलम के, मेथड्स बताने थे टीचिंग के और डिसिप्लिन के, और इसका सांख्या फिलॉसफी का आपको बताना था, जो कि मैंने बोला था कि इन दोनों में से एक हंड्रेड एंड वन परसेंट आएगा, तो उस हिसाब से आया है पेपर। नेक्स्ट आपका आइडियलिज्म से मैंने बोला था कि क्वेश्चन आएगा और मैंने इसको इम्पोर्टेंट में भी दिया था आपको कि आइडियलिज्म से कई बार पूछा जा चुका है और इसमें से पूछा जाएगा। अब बात करते हैं थर्ड यूनिट की। तो थर्ड यूनिट के अंदर प्रिंसिपल नेचर पूछा गया है करिकुलम का, construction and base of curriculum, ये भी मैंने आप लोगों को बताया था और एकदम सेम ही क्वेश्चन ऑलमोस्ट बताया गया था और ये आया है। काफ़ी ही अच्छा लग रहा है कि पेपर ऑलमोस्ट सेम आया है आपका। उसके बाद मैंने आपको ये भी बोला था कि अप्रोच में से कोई भी एक पूछा जा सकता है, तो आप यहाँ पे लर्नर ड्राइवन अप्रोच लिख सकते थे या आप इसकी जगह <clears throat> जो आपकी दूसरी अप्रोच है वो लिख सकते थे। तो मैंने बोला था कोई भी एक अप्रोच आप याद कीजिएगा और एकदम सेम क्वेश्चन ये भी आया, मतलब इस यूनिट के दोनों के क्वेश्चन ही सेम आए हैं जो मैंने बताए थे उनमें से। नेक्स्ट आते हैं फोर्थ यूनिट के ऊपर। फोर्थ यूनिट में आपको मैंने लर्नर सेंटर डिज़ाइन मॉडल बोला था याद करने के लिए, जो कि आया है इसके अंदर। उसके बाद आपका जो फैक्टर अफेक्टिंग करिकुलम चेंज, मैंने बोला था करिकुलम चेंज से एक क्वेश्चन आएगा और वो आया है इसके अंदर। बाकी करिकुलम डेवलपमेंट में क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी हैं ये अपने आप आप लोग कर भी सकते थे, क्योंकि जब आप मॉडल पढ़ लेते हैं, आप चेंज पढ़ लेते हैं, तो ये बहुत ही आसान हो जाता है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो पेपर काफ़ी इजी था और आप सभी ने अच्छे से अटेम्प्ट भी किया होगा। कितने क्वेश्चन आप कर पाए, कितने नहीं, और कैसा आपका पेपर गया, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Do like, share and subscribe my channel. Thank you so much. Have a great day. Take care.